हेलो प्यारे बच्चों, आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ हैं, आपके परिवार में भी सभी स्वस्थ हैं। और बेटा ये है आपकी English worksheet number eight scheduled to be done on twenty fourth April two thousand twenty one class ninth. बेटा आपकी छुट्टियाँ डिक्लेयर हो गई, लेकिन इस वीक की वर्कशीट जो बन चुकी थी वो वर्कशीट्स हैं ये। तो ये आपकी इस वीक की लास्ट वर्कशीट है, इसके बाद आपकी छुट्टियों के बाद ही वर्कशीट आएगी। तो होपफुली आपने जो बाकी वर्कशीट्स हैं वो भी पूरी कर ली होंगी। लास्ट वर्कशीट नंबर सेवन में हमने ARTICLES के बारे में ही पढ़ा था, जो पार्ट वन था। आर्टिकल a एंड एन का यूज़ हमने किया था। a एंड एन क्या होता है बेटा? इनडेफिनेट ARTICLES होते हैं, और द जो है वो डेफिनेट पर्टिकुलर किसी चीज़ के लिए जो यूज़ हो रहा है, तो वहाँ हम आर्टिकल द का यूज़ करते हैं। Now let's the let's start with the worksheet. और आज हम क्या करेंगे, आज हम द का यूज़ देखेंगे, उसके यूज़ कहाँ कहाँ किस तरह से द का यूज़ किया जाता है। और definite article is use when we want to refer a particular person और ऑब्जेक्ट। आपको ये याद रखना है, जब एक पर्टिकुलर पर्सन, किसी एक विशेष व्यक्ति या चीज़ के बारे में बात हो रही है, तो हम द यूज़ करते हैं। तो अब देखिए यहाँ पर उसके बाद है ए सिंगुलर और प्लूरल। तो हमें जैसे पता है ए और एन का यूज़ सिंगुलर के लिए किया जाता है। एक चीज़ को ये एक हमें बतानी है कि वो सिर्फ एक ही चीज़ है, सिंगल है ना चीज़, तो उसके लिए सिंगुलर के लिए ए और एन का यूज़ होता था, जिसमें ए यूज़ होता था सभी कॉन्सोनेंट्स के साथ और एन यूज़ होता है वोवल साउंड्स के साथ। वोवल साउंड्स आपको पता है ए ई आई ओ you, इन साउंड्स के साथ एन यूज़ होता है। लेकिन अब अगर सिंगुलर या प्लूरल कुछ भी हो, अगर वो पर्टिकुलर कोई चीज़ है विच इज़ क्लियर और obvious which person और thing we are talking about, अगर वो क्लियर है कि हम किस चीज़ के बाद में बात कर रहे हैं, कौन से व्यक्ति के बारे में बात कर रहे हैं, कौन सी चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं, तो वो क्या हो जाएगा, वो पर्टिकुलर हो जाएगा और वहाँ पे यूज़ होगा द। तो देखिए the exercise, the exercise you did today was difficult. तो जो आज आपने एक्सरसाइज की थी वो डिफ़िकल्ट थी। अब अनकाउंटेबल नाउन्स, अनकाउंटेबल नाउन्स कौन से होते हैं जिन्हें काउंट नहीं किया जा सकता। नाउन जो है वो दो तरह के होते हैं, जैसे पेंसिल, पेन्स, आप इनको काउंट कर सकते हो तो वो काउंटेबल नाउन्स होते हैं, जैसा कि उसका वर्ड आपको नेम सजेस्ट कर रहा है। और uncountable milk, cold drink, water, इन सबको आप काउंट नहीं कर सकते। तो ये आपके अनकाउंटेबल नाउन्स जो हैं इनके साथ क्या यूज़ होता है, व्हेन अ पर्टिकुलर और definite reference is made to them. एक पर्टिकुलर उन्हीं के बारे में ही बात हो रही है, उसी से कोई पर्टिकुलर रेफरेंस दिया जा रहा है, तो वो द का यूज़ होगा। The milk is tasty, Adjective in the superlative degree adjective जब सुपरलेटिव डिग्री में होते हैं, Rohan is the best athlete in our school team. तो यहाँ पर देखिए सबसे अच्छा एथलीट है रोहन हमारे स्कूल टीम का। तो जहाँ सुपरलेटिव एडजेक्टिव थ्री है, पॉजिटिव, कंपैरेटिव और सुपरलेटिव। अब देखिए बेस्ट किसका एडजेक्टिव है सुपरलेटिव, गुड, बेटर, बेस्ट। तो आप देखिए अच्छा, उससे अच्छा, जब दो को कंपेयर करना होगा तो बेटर आएगा और सबसे अच्छा में आएगा बेस्ट। तो जहाँ सबसे वर्ड आ गया, टॉलेस्ट, स्मॉलेस्ट, हाईएस्ट, सबसे लंबा, सबसे छोटा, सबसे बड़ा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सबसे आ रहा है ना कि ये सब में कंपेयर करके सबसे हायर, तो यहाँ वहाँ पर हमेशा क्या यूज़ होगा, द. तो यहाँ आप देखिए एक और आप याद कर सकते हैं जो आपने हमेशा आ, मैं आपको बार बार बताती हूँ और हम हमेशा उस वर्ड को, फ्रेज को यूज़ करते हैं, ऑल द बेस्ट. आप इससे याद रखिएगा कि हम हमेशा ऑल द बेस्ट कहते हैं, तो बेस्ट के साथ क्या आता है आगे, द, सुपरलेटिव डिग्री है बेस्ट और उसके साथ क्या आ रहा है, द. इसको याद रखने के लिए आप एक सेंटेंस ये भी याद रख सकते हैं। अब देखिए समथिंग दैट इज़ यूनिक और देयर इज़ ओनली वन, कोई एक चीज़ जो यूनिक है और सिर्फ वही है, तो समथिंग दैट इज़ यूनिक और कोई नहीं है उसके जैसा या सिर्फ केवल वही है, तो द सन द मून, सिर्फ हमारे पास एक ही सन एक ही मून है ना, तो क्या आएगा, द यूज होगा। नेम्स ऑफ रिवर्स, सीज, हमारे नदियों के नाम, महासागर के नाम, ओशियंस महासागरों के नाम, पर्वत श्रृंखलाओं के नाम, रेगिस्तान के नाम, इन सब के नाम के आगे क्या आता है बेटा, the. The Ganga, the Arabian Sea, the Himalayas, the Sahara desert. तो हम अगर हिमालय की तो हिमालय की ही बात कर रहे हैं, तो the Himalayas, the Sahara desert, the Arabian Sea. Nouns that represent the whole class, जब हम किसी नाउन से पूरे उसके वर्ग को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं तो भी क्या यूज़ करते हैं, द. जैसे the tiger is our national animal, तो द टाइगर यानी कि सभी टाइगर्स को हमने क्या कंसिडर करा, हमारा राष्ट्रीय जानवर, हमारा राष्ट्रीय पशु, चाहे वो गिर का हो, चाहे वो दिल्ली की ज़ू में हो, चाहे वो बांग्लादेश में हो या वो कर्नाटक में हो, सभी टाइगर्स को हमने यहाँ एक साथ टाइगर के अंदर उस सभी टाइगर्स को कहा तो द टाइगर. जैसे the cow is an useful animal, तो काउ क्या है, एक यूजफुल एनिमल है, तो सभी काउ के लिए बोला हमने, यहाँ हमने सिर्फ एक गाय के लिए नहीं बोला, हमने पूरी जो सारी गायें हैं उनको इसमें लिया, तो द काउ. ऐसे ही डायरेक्शंस, तो डायरेक्शंस बेटा जो हमारी दिशाएं हैं, डायरेक्शंस के आगे भी क्या यूज़ किया जाता है, द यूज़ किया जाता है। अगर डायरेक्शन है तो केवल वही डायरेक्शन है ना, और हमारी कुल कितनी डायरेक्शंस है बेटा, देखिए आठ डायरेक्शंस है, और आठ डायरेक्शंस आप कैसे देखेंगे, ये है नॉर्थ उत्तर, दक्षिण साउथ, पूर्व पश्चिम। तो और अगर ये उत्तर और पूर्व में है तो उत्तर पूर्व, दक्षिण और पूर्व में है तो दक्षिण पूर्व, जैसे नॉर्थ वेस्ट, नॉर्थ ईस्ट, ऐसे ही यहाँ पर साउथ वेस्ट, साउथ ईस्ट, यहाँ पे नॉर्थ वेस्ट आएगा, ये नॉर्थ वेस्ट, और यहाँ पर ये बेटा नॉर्थ ईस्ट, जो जिसके बीच में है। मैं आपको फिर से एक बार बता देती हूँ, ये देखिए जो जिसके बीच में है नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट। हमें नॉर्थ और साउथ को आगे लिखना है, जो जिसके बीच में है, ये नॉर्थ और ईस्ट के बीच में है तो नॉर्थ ईस्ट, ये साउथ और ईस्ट के बीच में है तो साउथ ईस्ट, ये साउथ और वेस्ट के बीच में है तो साउथ वेस्ट, और ये नॉर्थ और वेस्ट के बीच में है तो नॉर्थ वेस्ट। इस तरह से हमारी ये सारी डायरेक्शंस हैं, और डायरेक्शंस के आगे हम क्या यूज़ करेंगे, द। अब देखिए dash elephant has escaped from dash zoo. अब कहाँ से एस्केप हुआ है जो एलिफेंट है, कहाँ से भागा है, कहाँ से निकल के भाग गया है, तो एक हाथी जू में से भागा है। तो देखिए हमें ये पर्टिकुलर जगह पता है कौन सी जगह से कहा जा रहा है। तो यहाँ देखिए एलिफेंट क्या है, एक, तो और ये स्टार्टिंग का वर्ड है तो ए कैपिटल आएगा। An elephant has escaped from the zoo, zoo में से एलिफेंट जो है वो भागा। इट हैज़ टेकन, और उस शेल्टर इन, उसने शरण कहाँ लिया, it has taken shelter in the nearby, nearby ही, उसके पास में ही, इन द नियर बाय, पास का जो उसके स्कूल है वहाँ पर। हम एक पर्टिकुलर स्कूल के बारे में बात कर रहे हैं। Everyone in dash neighbourhood seems to be extremely scared. अब उसी के पड़ोस में जो सारे लोग हैं, सारे जो पड़ोस के लोग हैं वो क्या कर रहे हैं, वो डरे हुए हैं। No one is ready to face, अब नो वन इज, कोई भी तैयार नहीं है उस एलिफेंट के पास जाने में, उस एलिफेंट को फेस करने के लिए। तो उसी एलिफेंट की बात हो रही है तो पर्टिकुलर हो गया, तो यहाँ क्या आ जाएगा, the, no one is ready to face the elephant. अब यहाँ पर देखिए द जू ऑफिशियल्स, यहाँ पे देखिए हमें दो क्लू मिल रहे हैं जू के बारे में। अगर सिर्फ जू होता तब भी पहले बात हो चुकी है, ऑफिशियल्स है यहाँ पर, प्लूरल है, मोर देन वन हो गया, वो भी हमें दूसरा क्लू मिल गया। और ऑफिशियल्स के आगे हमेशा द आता है, द प्रिंसिपल, द डायरेक्टर। तो the zoo officials have been called to, अब स्कूल जो जू के ही लोग हैं उन्हें बुलाया गया है टू कैप्चर अब किसको? टू कैप्चर द एलिफेंट उसी एलिफेंट को, उसी की बात हो रही है पर्टिकुलर तो द अब देखिए बेटा, इसके बाद है fill in the blanks with the suitable articles a and the अब आपको फिल इन द ब्लैंक्स ये ब्लैंक्स को फिल करना है सुटेबल आर्टिकल्स से। I saw dash dolphin show yesterday I saw a dolphin show मैंने एक डॉल्फिन शो देखा कल। The Red Fort is situated in Delhi तो द रेड फोर्ट एक ही है ना Red Fort the Red Fort और कहाँ है वो? दिल्ली में है Lal Qila. Ram helped an old man Ram ने हेल्प की एक ओल्ड मैन की। क्या हेल्प की? In crossing the road road को क्रॉस करने में, उस रोड को क्रॉस करने में। जो रोड वो पर्टिकुलर रोड है, उसने हेल्प की वहाँ पर। वी हैव अ ब्यूटिफुल क्योंकि क्या है कॉन्सोनेंट साउंड है। We have a beautiful garden अब इसी गार्डन की बात अगर दोबारा होती है तो पर्टिकुलर गार्डन हो गया। The garden is full of roses और वो वह गार्डन क्या है? रोजेस से भरा हुआ है, गुलाबों से भरा हुआ है। There is a little milk there is a little milk बहुत कम दूध है किसमें? इन द जार तो किसी पर्टिकुलर जार के बारे में बात हो रही है तो उसके अंदर बहुत कम दूध है। आई सॉ एन एक्सीडेंट मैंने एक दुर्घटना देखी किसकी? ऑफ़ अ कार एक कार की। मैंने एक कार की दुर्घटना होते हुए देखी तो वो वहाँ पे कौन सी है हमें नहीं पता कौन सी कार, लेकिन एक कार की दुर्घटना देखी। बेटा last but not the least Covid appropriate behaviour सभी फॉलो करेंगे। To stay safe in the fight against COVID nineteen wear a mask always maintain physical distance of 6 feet or 2 yards and wash your hands regularly with soap and water. Stay blessed and healthy. Thank you. Have a nice day.